बागी हुई 401 ब्रिगेट हमास की ग्रेंड वैली तबाह हमास को जरा भी उमीद नहीं थी की सीज फायर की ढील के दोरान इसरेली सेना आखरी वक्त तक इतने भीशन और खोंखार हमले करी ही उतरी गाजा, डक्षन गाजा और वेस्ट बैंक में हमास पर सीज फायर डील के दोरान भी इसरेली सेना भीशन हमला कर रही है लगभग पचास दीन के भीशन जंग में अब इसरेली सेना की 401 ब्रिगेड ने डक्षन गाजा में ऐसा हमला किया है कि हमास और इसरेल के बीच तैह हुई सीज फायर डील के खोद इसरेली सेना ने धज्जिया उड़ा दी है इसरेली सेना का दावा है कि उसने हमास के ग्रेंड वैली को पूरी तरह से तबाह और बरबाद कर दिया है दावा किया जा रहा है कि हमास के ग्रेंड वैली में मौझूद हमास के कमांडर, लड़ा की रॉकेट डीपो और हत्यारों से भरा अस्पताल इस्रेली सेना ने तबाह और परबाद कर दिया है इस्रेली सेना ने हवाई और जमीनी हमले में तबाह कर दिया है हैरानी की बाद तो ये है कि बच्चों के ऑपरेशन रूम में मौझूद बिस्तरों में हत्यार शपा कर रखे गए थे हत्यारों के जखीरे और भूमिगत बुनियादी धाचे का खुलासा इस्रेली सेना ने किया है इस्रेली सेना के मताबिक ग्रेंड वैली हमास का वो इलाका है जहां से लड़ाई के दौरान हमास के लड़ाके इस्रेली सेना पर जबरदस्त हमले कर रहे थे इस्रेली की 401 ब्रिगेड डे खुफिया जानकारी के अधार वर हमास के ग्रेंड वैली को पूरी तरह से तवा और बरबाद कर दिया है दावा किया जा रहा है कि हमास के 150 से ज़ादा लड़ाके और सिनियर कमांडर इस्रेल के इस हमले में मारे गए है के बbuilding अचाम बωνुत का इसमेा कर समया ओए हो कर गए कर द्सके ऴूरा काटा है अजन स्भusedबंड-चाम भरे ४र्म Turkish ब mice्ता अब मनुत को खरा एंश हमास का सफाया है सीस फाय डील के दौरान भी हमास के उपर इसरेली सेना पुरी ताकत के साथ हमले कर रही है इसरेली हमलों से हमास चेफ इसमाईल हानिया और खान यूनिस के टॉप कमांडर और नेता अहिया सिनवार बुरी तरह से बौकला गए हैं उन्हें समझ नहीं आ रहा है कि इसरेली सेना से कैसे निपटे इधर दूसरे तरफ इसरेली सेना ताब और तोड हमले कर रही है हमास के ग्रैंड वैली में इसरेली सेना की 401 ब्रिगेड ने दावे के साथ सबूत पेश करते हुए साबित किया है कि Grand Valley में हमास के घातक हतियार और सैन ने उपकरण मिले हैं लंबी दूरी के रॉकेट, लॉंच, शाफ्ट और हमास के उपरेशन शाफ्ट को इसरेली सेना ने धून निकाला है पर यहां हमास का उपरेशन बेस भी मिला है जिसमें गोला, बारूद, हतियार और दूसरी चीजे शामिल है Grand Valley बरिये खोने वेली मारे गए एक सो पचास लड़ा के इधर लगवर पचास दिन के खोनी जंग में 43,000 से जादा इमारते गाजा पट्टी में तबा हो चुकी है जबकि 2,25,000 से जादा इमारते अब रहने लाइक नहीं बची है 10,000 से जादा हमास के लड़ा के मारे जा चुके है इधर इसराइल के आईडिएफ ने दावा किया है कि महज 10 घंटे की लड़ाई के बाद हमास का परमुक गड़ पर गबज़ा कर लिया गया है इसराइली सेना का कहना है कि 10 घंटे की भीशन जंग में हमास के दरजनों लड़ा के मारे गए हैं आईडिएफ के मुखे पैदल सेना इकाईयों में से एक नाहल ब्रिगेज के सैनिकों ने उतरी गाजा के पश्रम में जवालिया पर भीशर हमला किया है जवालिया में आउटपोस्ट 70 पर आईडिएफ ने हमास लड़ाकों को मार कर गबज़ा कर लिया है आईडिएफ ने खुलासा किया है कि हमास के लड़ाके जमीन के उपर और भुमिगत मार्ग से हमले कर रहे हैं आईडिएफ की खुफिया जानकारी के आधार पर एक आईडिएफ फाइटर जेट ने सेंट्रल कैम्प ब्रिगेड में हमास की एंटी टैंक मिसाइल उनिट के प्रमुक इब्राहिन अबू मकसीब को मार डाला है आईडिएफ के मताबिक अबू मकसीब ने मार जाने से पहले इसरेली नागरी को और आईडिएफ सेनी को पर कई एंटी टैंक मिसाइल से हमला करने जा रहा था इससे पहले हमास के एंटी टैंक मिसाइल के कमांडर मुहम्मद असर को आईडिएफ ने मार डाला था हमास के कमांडरों की सिरियल किलर बनी आई डी एफ लेकिन इसके बावजूद कब्रिस्तान बन चुके उत्री गासा में हमास के लड़ा के लगातार इस्रेली सेना और टैंकों पर भीशड़ हमले कर रहे हैं हैरानी की बात तो ये है कि हमास के अलग कसम ब्रिगेड अमेरिकी और रूसी हत्यारों से इस्रेली सेना पर हमला कर रही है हमास के पास जो खातक राइफले हैं उन्हें देख कर ही लग जाता है कि ये या तो अमेरिकी हैं या फिर रूसी इसे वीडियो में दिखाया गया है कि हमास के लड़ाके अचानक तबाह मारतों से बाहर निकल कर RPG फायर कर रहे हैं या फिर टैंकों बर सीध है रॉकेटों से हमले कर रहे हैं जबके जमीन पर इसरेली सेना का एक भी पैदल सैनिक नहीं दिख रहा है इसरेली सेना पूरी तरह से या तो टैंक के अंदर है या फिर किसी वक्तरबंद वाहन के अंदर से हमास के लड़ाकों से जंग कर रही है हमास के इस खुफिया युद्ध ने इसरेली सेना के पसीने छुड़ा दिये हैं खुद इस्रेयल के रक्षा मंत्री तक मानने को मजबूर है कि उन्हें बेहद क्रूर और शातिर लड़ाकों से जंग करनी पड़ रही है पुद आड़ाने को मानने उन्हें ओड़ाने को में बेहा रही है पागी हुई फोर जिरो वन ब्रिगेट हमास की ग्रैंड वैली तबाह लेकिन जिस तरह से इस्रेली सेना ने सीजवाय से ठीक पहले तक हमास प्रोकूर और बेरहम हमले किये हैं उसने हमास की रीड तोड़कर रखती है दक्षड गाजा के जवालिया में मौजूद हमास की ग् सेना गाजा प्ती में फैले सुरंगों के जाल को लगतार खत्म करने की खोशूश में लगी है सुरंगों के निटवॉर को हमास क सबसे बड़ा मददगार मना जाता है। इस्रेली सेना ने गासा के सबसे बड़े अस्पिताल अल्शिफा के नीचे भी बड़े सुरंग निटोर को खोज निकाला है। इस्रेली सेना ने दावा किया है कि हमास ने अस्पिताल के नीचे से सुरंगों का एक पूरा जाल बुन रखा था। और यहीं से वो अपनी आतंगी गतिविधियों को अंजाम दे रहा था अब देखना होगा कि हमास इस्रेली सेना को चार दिन के सिस फायर के बाद कैसे टक कर देता है झाल